Hey friends, welcome back to our YouTube channel Learned Science दुनिया में अगर आप से सबसे कमजोर घर या सबसे वीक होम अगर किसी का पूछा जाए तो आपके जहन में कहीं ने कहीं इस्पाइडर वेब का जरूर जिक्राएगा इस्पाइडर वेब या जिसे हम मकडी का जाला भी कह सकते हैं thisencia कमजोर होता है कि आप इसा अपनी फूब से भी तौण सकते हैं लेकिन अगर आप ये सोचते हैं ऑग कि इस्पाइडर वेब या स्पाइडर वेब से बना हुआ इसका इसका सिल्फ सबसे ये भी इतना ही कमजोर होगा तो आप 100% रो में Do you know spider web का use जहां हम हम अपने agriculture को insect से, pets से और other जो अर्थ रॉपोर्ट्स होते हैं उन से हम या दूसरे जितने भी insects होते हैं उन से protection के लिए हम spider webs का use करते हैं ये spider's का use करते हैं वहीं हम अपने life को भी protect करने के लिए spider's का use करते है spider web का यूज़ करते हैं है नामेजिंग बात आपको जानकर हैरानी होगी कि spider web से बने हुए सिल इतने जारा मजबूत होते हैं कि यह kevlar को भी fail कर देते हैं kevlar आपने सुना होगा steel का नाम सुना होगा yes तो steel से five to seven times मजबूत होते हैं kevlar कि यूज़ किया जाथा है अब पलीस की आर्मी को आते हैं उनके जाकिट्स झायकेट्स होते हैं आपसे काफी जाद मजबूत होते हैं काफी add proof भी होते है में से कें और तो वहीं पिह इमका you is किया है तो अब इस्पार्डर सिल्क उनसे भी कहीं जादर के वलां से भी 7-8 ताइमस यह 20 ताइमस मस्बूत होते हैं इस्पार्डर सिल्क और उसका यूज आज कल हम लोग ब्लड प्रूफ जैकेट्स में किया जा रहा है तो टेक्स्टाइल एक्सपर्ट साइमन पेर्स का कहना है कि स्पाइडर सिल्क हैसा जाद स्टेश आजट सीनर इमें जाता है पिक्समे्टर सींटि Clayton कहीं हैसे रहेता है मेंज्ट और इससपाइडर सिलक और फ्राइछ थाओ घू चूटर कि ऑम यह कर दोती हो पनी प्रपरटि को बिना लोग कि वहस्ट्रेंज हो जाए गानाडब तो भूटेगा एकती है कि बलड्न ज्ट्रूफ अब जाती है यह जानते है कि तेज़ी से उस पे कोई भी गोली लगे तो इजली जो है वह अपने आपको सेह लेती है वह अंदर नहीं जाती है वह अनुप थाूज जाती है वह अनुप जाती है तो जो फ़ह पैडर सिल्क है जबना ज़्यादा है तो थोपी यह मार्केट में अवैलेबल क्यों नहीं है क्योंकि शपाइड के निकालना बहुत ही जादा मुश्किल्क बहुत ही जादा कॉं प्लाइकों इस में काफे टाइम लगतार , अभी सिल्क निकाला और फिर उन्होंने उससे गोल्डन सिल्क कैप बनाई जिसे आप यहां पर देख सकते हैं यह गोल्डन सिल्क कैप है यह अभी तक के ओरीजनल नेच्रल स्पैडर सिल्क से बने हुए सबसे बड़े क्लोथ है जिसकी जो लंबाई है वो 3.4 मीटर है और जो चोड से बनाया है और युझा आप जान सकते हैं कि इससे बनाने में इतना जादर टाइम लगए इनको और बनाने में तो आप सोच सते कि सबसे बनाना कितना मुश्किल होगा और यह मार्केट में इतनी तेजी से यह जादा अवेरवन नहीं है लेकिन फिर भी साइंटिस इसपे से स्पाइडर कर रहे हैं और पर डायब कि सपाइडर स्ल कि मसबूती का ंदाजय एस अजाग सकते हैं कि यूर्या साइनों कि उनका वेड के खोड़rant तैंज एक मैं से तक उसल उनका वेड़ कर सकते हैं कि एक पैंसिल पेंसिड्स फेंच tommy उसार सिंट धिया जाए तब कि अगर उसको इसको सामने लेकर के जाए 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 तो इसको रोग सकता है तो आप यहां से इस्पाइडर सिल्क की मजबूतिक अंदाजा लगा सकते हैं तो आपको काफी है रानी होगी कि स्पाइडर सिल्क का यूज अभी हम लोग इसमें यूज कर रहे हैं ब्लड प्रू लिए भार से भी कहीं जादा स्टॉंग है, that's why हम इसको ब्लड पूर्फ मेटेरियल पे इनका यूज किया जा रहा है, जिसमें की लेटरी के लिए, प्लीस ओफिसर्स के लिए, पॉलिटिक्षियन के लिए जो ब्लड पूर्फ जैकेट्स पनाय जाती हैं, वहाँ पे इनका य साइंटिस्ट्स ने लैब में ऐसी गौर्ट तयार की है, जो कि, you know, साइंटिस्ट्स ने ये लेखा कि इस पाइडर जिस प्रोटीन से जिस जीन से अपने DNA की उन्होंने DNA लिया इस पाइडर का और उस DNA में जो जीन रैस्पॉंसिबल थी उस प्रोटीन को बनाने के लिए, इतनी जादा मजबूत होती है, जिससे पाइडर जो वह सिल्क बनाती है, वह ऐसा प्रोटीन बनाती है, जिसमें इतनी जादा Elasticity होती है, इतनी स्ट्रेंट होती है, तो उस प्रोटीन को उन्होंने वहां से एक्स्रैक किया और उन्होंने इंसर्ट कर दिया एक गौर्ट मे यह उसके बाल है उसके बाल में और उसके मिल्क में वही प्रोटीन अब वह निकाल रही है तो साइंटिस्ट उस प्रोटीन को वहां से निकालते हैं उससे फाइबर बनाया जा रहे हैं तो लैब में इस पर काफी प्रोसेश चल ला है लेकिन अभी हम फुली इसमें सक्सित्फुल नहीं हुए हैं लेकिट भी टाइम पनू हो सकता है कि आएंड़ कुछ सालों में हम लोग इस पर काम्याब हो जाए तो आई होप सो आपको आज की वीडियो आपको सुन करके काफी म अबेजिंग वीडियो के साथ बाइबाए